ये कि जब इंटरनेशनल लेवल पर कोई अवार्ड दिया जाता है ना, वहाँ पर हमारे हमारे साथ हमारे मुल्क का नाम लिया जाता है। वहाँ पे फरहान का नाम जब पुकारा जाता है, फरहान के साथ पाकिस्तान पुकारा जाता है, हमारा परचम जो है वो हमारे साथ लगाया जाता है। तो उस वक्त बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि जब मुख्तलिफ ममालिक के लोग हमें उस वक्त देख रहे हैं, कोई लाइव देख रहा है, कोई सामने बैठा देख रहा है, और उस वक्त हमारे नाम, हमारे हमारे वतन का नाम भी लिया जा रहा है, हमारा परचम भी लहराया जा रहा है।
अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुलरहमान hadaf में आप सब लोगों को खुश आमदीद। और आज हमारे साथ एक मरतबा फिर पाकिस्तान की एक ऐसी मोटिवेशनल पर्सनैलिटी मौजूद हैं जिनकी कहानी सुनने के बाद आप सब लोग ऐसे मोटिवेटेड हो जाएंगे कि आप अपने इर्द गिर्द और तमाम पाकिस्तान के वो लोग जो आपकी मदद के तलबगार हैं, आप उनके लिए एक कदम आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीस कीपिंग मिशन के फाउंडर जनाब फरहान वलायत भट्ट साहब। इन्होंने इंटरफेथ हारमोनी में पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया है और अचीवमेंट्स पे अचीवमेंट, वो ममालिक जहां पाकिस्तान को नहीं जाना चाहता था, आज इस शख्सियत की बदौलत पाकिस्तान का झंडा वहां भी फ़ख्र से बुलंद होता है। जनाब फरहान वलायत भट्ट साहब, इन्होंने पाकिस्तान की तमाम मज़हब को, जितने भी मज़ाहिब हैं, उनको एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करने का तहैया किया हुआ है और यही वजह है कि कई दहाइयों से ये अपनी इन तमाम तर मेहनतों और काविशों के बावजूद आज पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम अमन के हवाले से रोशन कर रहे हैं। हिंदू हो, क्रिश्चियन कम्युनिटी हो, सिख कम्युनिटी हो या कोई भी गैर मज़हब जिनका ताल्लुक इस्लाम से नहीं है, ये उनको एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करने के अमन में, मिशन में हमेशा की तरह गामजन हैं। अमन के मिशन के साथ इन्होंने चैरिटी में भी पाकिस्तान का नाम जनाब रोशन किया है। पाकिस्तान के वो इलाके जहां लोग भूख से, प्यास से सिसकियां लेकर मर रहे थे, बीमारियों में मुब्तला थे, हुकूमत पाकिस्तान उनके लिए कुछ नहीं कर रही थी, इन्होंने अपनी मदद आपके तहत जनाब थरपारकर में 300 हैंड पंप और कुएं लगाए। आज जब भी वो लोग पानी पीते हैं और उस फ़ज़ा में सांस लेते हैं तो उनकी ज़ुबान पर एक ही नाम है और वो नाम है फरहान वलायत भट्ट साहब। हम इन अवार्ड्स के बारे में इनसे पूछेंगे कि कितने अवार्ड इन्होंने कहाँ कहाँ से अचीव किए, कितना मुतमईन हैं इन अवार्ड से और मज़ीद कौन कौन से अवार्ड्स अपने नाम करने चाह रहे हैं। आइए सुनते हैं इनकी कहानी, इनकी ज़ुबानी। फरहान साहब, ये बताइएगा कि इंटरफेथ हारमोनी में तमाम मज़ाहिब को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करने का ख्याल कैसे आया? पाकिस्तान तो ऑलरेडी एक अमन पसंद मुल्क है, यहाँ तमाम मज़ाहिब को उतनी ही मज़हबी आज़ादी है जितनी मुसलमानों को अपनी मसाजिद में नमाज़ पढ़ने के लिए, इबादत के लिए, बाकी मज़ाहिब को भी उतनी ही जो है आज़ादी है। लेकिन आपको क्यों ये ख्याल आया कि ये आज़ादी इनमें नहीं है?
देखिए, अगर आप पाकिस्तान के आइन की बात कर रहे हैं ना, तो पाकिस्तान का आइन तो इन तमाम बातों की इजाज़त देता है, लेकिन क्या हम बतौर अवाम भी इन लोगों को ये बात, ये सब कुछ करने की इजाज़त देते हैं या नहीं, ये दोनों चीज़ों में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अब अगर आप कुछ वाक़यात उठाकर देखना शुरू करें, सिंध में जैसे वाक़यात इस तरह के दस साल पहले रोनुमा होना शुरू हुए, फोर्स्ड कन्वर्जन्स के भी हो रहे हैं कुछ नापसंदीदा वाक़यात, मंदिरों में जाके तोड़ फोड़ के और मूर्तियाँ तोड़ने का अमल भी बार बार जारी है। अभी के पी के में, कभी के पी के में चर्च पे फायरिंग हो रही है, कभी पंजाब में क्रिश्चियन कॉलोनीज़ जो है उनको आग लगाई जा रही है, कभी बम धमाका किया जा रहा है। जो इस तरह के वाक़यात थे, उन लोगों ने मुझे कुछ ऐसा मोटिवेट किया कि मुझे मिनॉरिटीज़ के राइट्स और प्रोटेक्शन के लिए अपनी आवाज़ उठानी है और मुझे चाहिए थी अपनी आवाज़ उठानी। और जिस तरह से पाकिस्तान का आज से दस साल पहले जितना बतौर एक अमन पसंद मुल्क के पूरी दुनिया में नाम रोशन था, उस नाम को दोबारा से जो है रिवाइव करने की ज़रूरत है। क्योंकि अब आप देखिए, अगर आप गूगल पे सर्च करना शुरू करें मिनॉरिटीज़ इन पाकिस्तान के नाम से, क्रिश्चियंस इन पाकिस्तान के नाम से, आप वो वो इमेजेस देखेंगे, यानी चर्च पे अटैक्स की, मंदिरों पे अटैक्स की, कि देख के रूह कांप उठेगी कि यार ये इमेज तो हमारे पाकिस्तान का कभी भी नहीं था। उस इमेज को दोबारा से बेहतर बनाने के लिए, ताकि हम दुनिया को ये बता सकें कि भाई हम कोई एक्सट्रीमिस्ट नहीं है, हम बड़े अमन पसंद, हम बहुत मोहब्बत करने वाले लोग हैं और हमारे हमारी शरीयत, हमारा दीन भी मिनॉरिटीज़ को उतनी ही इजाज़त देता है जितनी एक आम Pakistani को इजाज़त होती है, एक आम मुसलमान को।
कितने लोगों को आपने जोड़ा है, कितने लोगों को मोटिवेट किया है?
अल्हम्दुलिल्लाह लोगों की, ख़ास तौर पे जो हमारा पंजाब है, यहाँ पर कुछ इस तरह की एक्टिविटीज़ की ज़रा ज़्यादा ज़रूरत थी, क्योंकि कंपैरेटिवली दीगर सूबों के मुकाबले में यहाँ मुझे बहुत पढ़े लिखे तबके में भी कुछ इस तरह की बातें नज़र आईं जो मुझे यानी बज़ाहिर हज़म नहीं हुई कि यानी लो, लोग यानी खुली आंखों से ऐसे वाक़यात रोनुमा होते देखते थे, लेकिन जब मैं उनसे उनकी फ़ीडबैक लेता था तो इंतहाई पढ़ा लिखा तबका भी जो है वो उनसे कोई ख़ास हमदर्दी का इजहार नहीं करता था कि भाई ये नॉन मुस्लिम्स थे तो ऐसी ऐसी कोई बात नहीं, अगर ऐसा कोई एक आधा वाक़या रोनुमा हो भी गया तो। बट अल्हम्दुलिल्लाह जब मैंने काम करना शुरू किया तो 10 साल के अरसे में वही लोग जो कि कल तक मुझे ये कहते थे कि भाई अगर कोई फोर्सफुली किसी को कन्वर्ट भी कर लेता है तो क्या ऐसी बात हो गई, या कोई इस तरह के अटैक्स होते थे, लोग इतनी हमदर्दी का इजहार नहीं भी करते थे, आज वो लोग हमारे साथ खड़े होते हैं। आज वो लोग हमारे साथ मंदिरों में भी, गुरुद्वारों में भी, चर्च में भी बतौर पीस एम्बेसडर जाने जाना पसंद करते हैं और ख़ुद वो भी यही चाहते हैं कि इस तरह की एक्टिविटीज़ करके पाकिस्तान का पूरी दुनिया में नाम बेहतर हो जाए।
पाकिस्तान के अमन को दूसरे मुल्कों में दिखाने के लिए और स्पेशली पाकिस्तान में भी इस सारे सिस्टम को राइज करने के लिए जो ऑलरेडी मौजूद है, लोगों को और मोटिवेट करने के लिए आपने ये बेड़ा उठाया। थ्रेट्स कितनी मिली, कितना मुश्किल है ये मिशन?
थ्रेट्स शुरू शुरू में थ्रेट्स का सिलसिला भी चलता रहा, लेकिन शायद वो लोग भी मेरी डिवोशन इस तरह इस काम में मेरा पैशन और डिवोशन शायद देखते रहे तो शायद उन्होंने भी खुद ही हार मान ली कि कुछ अरसे के बाद जो है वही लोग जो कल तक हम पर कुफर का फतवा भी लगा देते थे कि भाई ये क्यों किसी नॉन मुस्लिम की जगह पे लेके जा रहा है लोगों को, कभी ये किसी होली में या दिवाली में क्यों नज़र आ रहा है, आहिस्ता आहिस्ता हमारी वही एक्टिविटीज़ देख के और वही हमने जो पाकिस्तान का अमन पसंद एक इमेज जो है दुनिया भर में सर्कुलेट करना शुरू किया सोशल मीडिया के थ्रू, धीरे धीरे वक्त गुजरने के साथ साथ वो कहते हैं ना कि पत्थर पे पानी भी मुसलसल पड़ता जाए तो पत्थर में सुराख हो जाते हैं, तो वही लोग जो कल तक हमारे खिलाफ बातें करते थे, आज वही लोग, उनकी सबसे पहले मेरे पास रिक्वेस्ट आई होती है कि यार क्रिसमस आ रही है, हमें चर्च लेके चलना, हम भी सेलिब्रेट करेंगे, या दिवाली आ रही है, हमें भी लेने लेके जाना, हम भी चरागा करेंगे।
उलमा खुदा की मखलूक की खिदमत करनी शुरू कर दी और 300 कुएं थरपारकर में लगा दिए विद हैंड पंप। ये कैसे ख्याल आया?
इस तरह से था कि हमारा यही इंटरफेथ का मिशन जो है, ये हमें हम इंटरफेथ मिशन पर ही हम कभी के पी के गए, कभी हम लोग आज़ाद कश्मीर गए, करते करते हम लोग सिंध में आ गए, क्योंकि सिंध में आपको पता है कि यानी पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी रिलीजियस मिनॉरिटी है, जो हिंदू हैं पाकिस्तान में, सबसे ज़्यादा उनकी आबादी सिंध में है। यही चीज़ हम हमें सिंध ले गए गई, अमन का पैगाम लेकर हम और जहाँ शहरों में हैदराबाद गए, उमरकोट गए, वहाँ से हम थरपारकर पहुँचे। लेकिन जब उन लोगों की हालत ज़ार देखी हमने, वो यकीन माने देखी नहीं गई अपनी आंखों से कि यानी हम लोग यहाँ पर नल चलाते हैं और यानी पानी हाजिर हो जाता है, साफ़ पीने का पानी, और वहाँ पर मैंने उन लोगों को नंगे पैर रेत के ऊपर चलते देखा, दो दो मील दूर, तीन तीन मील दूर जाकर वो पानी, गंदे जोहड़ों का बदबूदार पानी लाकर हमारे सामने पीते थे। और जब वो पानी पहली बार मैंने देखा ग्लास में, यकीन मानिए उन्होंने मुझे पीने के लिए दिया था, तो मैं मेरे मुँह से ये अल्फाज निकलते निकलते रह गए कि यार इससे तो मैं पानी भी अपने पैर धोना भी पसंद ना करूँ, ये इतना गंदा और इतना चिपचिपा पानी है लेसदार, तो ये इस पानी को कैसे पी रहे हो और इसको कैसे कंज्यूम, कैसे आप डाइजेस्ट कर लेते हो। तो पता चला वहाँ पर बच्चे, कई बच्चों की अमवात भी हो जाती थी इस पानी की वजह से, लोग डायरिया में मुब्तला हो जाते थे, मसूड़ों की बीमारी में मुब्तला हो जाते थे। तो यहाँ से मुझे ख्याल आया कि यार इन लोगों के लिए जो है ना मुझे कुछ करना चाहिए। कि जब इंटरनेशनल लेवल पर कोई अवार्ड दिया जाता है ना, वहाँ पर हमारे हमारे साथ हमारे मुल्क का नाम लिया जाता है। वहाँ पे फरहान का नाम जब पुकारा जाता है, फरहान के साथ पाकिस्तान पुकारा जाता है, हमारा परचम जो है वो हमारे साथ लगाया जाता है। तो उस वक्त बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि जब मुख्तलिफ ममालिक के लोग हमें उस वक्त देख रहे हैं, कोई लाइव देख रहा है, कोई सामने बैठा देख रहा है, और उस वक्त हमारे नाम, हमारे हमारे वतन का नाम भी लिया जा रहा है, हमारा परचम भी लहराया जा रहा है।
ये अवार्ड्स इनकी अचीवमेंट्स नहीं हैं, वो अवार्ड जो इनको इंटरनेशनल लेवल पर मिलते हैं, जहां पाकिस्तान का झंडा बुलंद होता है, पाकिस्तान को कॉल किया जाता है मेरे नाम के साथ, वो मेरी अचीवमेंट है। और पाकिस्तान में जितने भी अवार्ड हैं ये मेरी अचीवमेंट नहीं है, ये तो लोग अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं और मैं उनको सर आंखों पर रखता हूं। आप भी एक कदम आगे बढ़ाइए Pakistani आवाम के लिए, Pakistani कम्युनिटीज़ के लिए, और पाकिस्तान को इकट्ठा कीजिए। पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है, आइए मिलकर साथ लेकर चलते हैं और पूरी दुनिया को ये बावर करवाते हैं कि पाकिस्तान टेररिस्ट नहीं है। फरहान वलायत बट साहब का कहना है कि हम विक्टिम हैं टेररिज्म के। मुझे दीजिए इजाज़त, फिलवक्त के लिए इतना ही। पाकिस्तान अल्लाह हाफ़िज़।
जिंदाबाद।